सरकारनी उखलाई प्रस्ताव ठेवलेला ना ही सरकारनी हामची मतजाणून गेतली ए ही मतजाणून गेताना हाजो कई जेजमेंट आह या जेजमेंट्च सविस्तर पुथक करण मी केरेला आहे के कुरुष्ण मुर्ती चा जज्जमेंट आणि तेचा वर आधारी तस्तेला खानविलकर साहबानी नुक्तस दिलेला जज्जमेंट या दोनी जज्जमेंट मदे अतिश्यस पष्टपणे सांगित लेला आए कि पॉलिटिकल बैक्वर्ड नेश्चा संदरबातली इंपरिकल इंक्वाइरी कराईची है मिया सांगित लगी एचा जनगण देशी कुठलाई संबना नाई है तो पैरेग्राफ मी वाचुन दाखो लेला आए आणि ही जी का इंक्वाइरी कराईची है ही ट्रिपल टेस्ट संगित लेली है तो टेस्ट सा पहला भाग जो आए तो कमिशन गठित करने तो आपन पुर्णा केला है तो पॉलिटिकल बैक्वर्ड नेश्चा पैटन्स मरे इंक्वाइरी करने हे काम तो कमिशन ला कराईचा है तो पॉलिटिकल इंक्वाइरी करून रिपोर्ट जर कमिशन नी साधर केला तर तेचा डेटाचा डीटेल मरे जानाचा कोड़ाला अधिकार नाही असा 36 पटपने चंदरचूर साहबानी आपले जेज्मेंड मरे मंटेला है जे पुना 2021 मरे पुना तेननी इको केलेला है त्या मुले मी हे सरकारचा लक्षा दाणून दिला कि आत्ता आपन जर जा प्रकारे मराठा अरक्षनाचा वेई आपन जर पारेग्राफ 2-8-3-27-27 पहला तर हाँ डेटा कुठे ही ना कारला नाही तेननी तशावस प्रकारचा डेटा हाँ पुर्चा 3 मेनाथ-4 मेनाथ अपलेला तैयार किला जा उश्वक्तो तेचा वर जीके करनाटकातला डेटा तैयार जाला होता तर अपले गवई साबानी तैडिकानी सांगितल राजिंदर गवई साबानी कितो दोन मेनाथ जाला होता आणि तो अफेल्ड केलेला है तेमले आशा प्रकारचा डेटा आजर आपन तैयार किला तर आपन ओबी सीचा आरक्षण हे निवण नुकांचा आधी परत करू शक्तो आणि तेमले केंदराचा डेटा आणि सुप्रीम कोटातली केस वगले या सग्या गुष्टी आवशक्ता ही तेची नाई है आपले आला हा पोलिटिकल बैकवडनेस सा डेटा तैयार कराएचा है तेची क्वांटिफिकेशन चा संदर बात ही सैंपल चा आधारावर क्वांटिफिकेशन करता है तो तेला पूर्णा जनगणनेची आवशक्ता नाई है तेही मी निरने यह डिकाणी वाचुन दाखोले है इम्पेरिकल डेटा मनजे काई हेही मी ता डिकाणी जेकाई जेजमेंट साहे तानी तेची डेफिनेशन है तीरेखिल वाचुन दाखोलेली आहे आता माजी राज्य सरकारला विननती है या सगया गुष्टी अतिचस पष्ट धालेली आहेत येचा अनुसर आता राज्य सरकार निजर कारवाई केली तर निश्चित पड़े ऊबी सी चा पोलीटिकल आरक्षण आपण परत आनुसकतो आमी शेवट्ची विननती अशी केलेली आहे कि जो परियंत है पोलिटिकल आरक्षन ओबिसी चा परत म्यत नहीं, तो परियंत स्थानिक स्वराज संस्तां चा निवर्णुका घेवू नका, करण आपन बगतो सहकाराचा क्छेतरात पाईजे ती निवर्णुका अपन घेतो है, नाई पाईजे तो पुड़े ढखलतो है, नका, स्थानिक स्वराज संस्ता चा संदर्बात ही, जो परियंत ओबिसी चा पोलिटिकल आरक्षन परत म्यत नहीं, तो परियंत है निवर्णुका घेवू नहीं, अन्य था अपरिमित हानी, ओबिसी समाधाचे होईजे या सग्लया एचा और मानानी या मुख्यमंत्रानी स पर आमचो मत असा है कि हे आरक्षन परत करण सहस्यक्ष्या आहे, त्या दुर्ष्टिनी कारवाई जानी पाईजे, अनि जवजवर विरूधी पक्षातले वेगवेगे जेवडे पक्षा आले होते, या सगेनी इस बाब मानली सरकार मिघे विचार लो कि सरकार जो यह उचा कही परियाया आहे का, त्याशा और सरकार मिघे जेंगे तला आमचो कही परियाया नाही आत्ता चा परिस्तिती मदे 15 टक्या चा आजर ठेवल तर 20 जिल्ल्यां मदे 35 टक्या परेंट आरक्षन देता तो 27 ते 35 मजे तीते वाड़ो उता है तो आणी 15 जिल्ल्या शेयत कि जा जिल्ल्यां मदे तेतले 5 जिल्ल्या शेयत जीते मोठया प्रमात इफेक्ट होतो दहा जिल्ल्या अश्याइद किजिते 22-27 स्टक्या अरेक्षन भी है मंजे मूल प्रश्ण हाँ पाद जिल्ल्यांचा जटी लाए तो प्रश्ण कसा सोड़वायचा यचा विचार सरकारला करावाला गेल तर हे जे मूल जजमेंटा है जस्टिस बाल कृष्णान चीफ जस्टिस एंचा घटना बिठाचा है त्यामले अजुन जजेस सा बेंच अपलेला कर्स्टिटूट करावाला गेल मन्जे पुडचे पास ते साथ वर्ष ओभी सीला एक ही जागा रिजर्वेशन मदे मिलार नाई त्यामले है दोन लडाया पैरलल लडले पाईजे पहले अन्दा जवजव वीज जिल्ल्यातला एडिशनल आरक्षण अपलेला मियोन जे कंपेंसेट होता ते गेतला पाईजे तहा जिल्ल्यान मदे 22-27 टक्के मिता ते गेतला पाईजे आनि पाथ जिल्ल्यान करता आपन नीट विचार करून तेनना ही देताना शक्क्या है तेला विगा काईडा तैयार कराव लगेल तो काईदा तैयार केला पाईजें, तेचे वेत्रिक्त, सर्वोच्च नेलात लडायाचा तो लडायाला पाईजें, पण केवल ही बिती दाखो उन, एकाही ओबी सीला आमी आरक्षन डेनार नाई, अश्या प्रकार्च जर कोणी मनाता सेल, आमाला ते मान्य नाही, आमी ते म के स्ट्राइक डाउन केल नाई, रीडडाउन चा अर्थास आए, प्रिपल टेस्ट पुरुना करा आरक्षन परत्मी है, देखिये, अज़की मीटिंग में क्याकर्च जराईजें, देखिये, महाराष्ट में सुप्रीम कॉर्ट के निरने से, OBC का स्थानिक स्वराज संस्ता में पूरा का पूरा आरक्षन ये रद्ध हो गया है, एक भी जगा OBC के लिए बाकी नहीं है, और इसलिए हमने ये मांग किये, कि सुप्रीम कॉर्ट ने जो ट्रिपल टेस्ट बताईए, उसको पूरा करके OBC का आरक्षन वापिस करना चाहि इसमें पूलिटिकल बैकवर्डनेस का इंपिरिकल इंक्वाइरी करने को सुप्रीम कॉर्ट ने कहा है, जो अगले दो-तीन महने में हो सकती है, जो हमारा स्टेट बैकवर्ड क्लास कमिशन है, उस कमिशन की ये जिम्मेदारी है, उसको रिसोर्सेस दिये जाने चाहिए, और ये अगर किया जाता है, तो कॉट ने आरक्षन का जो सेक्षन है, उसको स्ट्राइक डाउन नहीं किया, उसको रिड डाउन किया है, ये ट्रिपल टेस्ट पूरे किये बराबर हमारे OBC समाज को पोलिटिकल आरक्षन महाराष्ट में वापिस मिल सकता है, और इसलिए हमने मा ईसके डाउन नहीं किया, जिसके दिक्नक हो रही है, मैंने आज सुप्रीम कोट का निरने लाइन टू लाइन पड़के, केंदर का डेटा है, ये जेक्षोट इन्कौरी मतारिये और वो भी पूलिटिकल बैक्वरडनेस के पैटन में, केंदर के डेटा में पूलिटिकल बैक जो करनाटक की केस है जिसमें केवल दो मेने में मात्र दो मेने में उन्होंने पूरा स्टडी करके कमिशन का रिपोर्ट साधर किया और उस रिपोर्ट को मंजूर भी किया गया सुप्रीम कोट ने कहा कि कोट इस रिपोर्ट के डिटेल में नहीं जाएगा हम इसको मानते है तो यह महाराष्टर भी कर सकता है यह हमने उनको समझाए